हेलो एवरिवन वेलकम टू एग्जाम्टेश एजी तो आज के इस वीडियों हम लोग डिस्कस करने वाले हैं डेली उवर्शिटी का जो एमने पॉलिटिकल साइंस का जो फर्स्ट कॉट अफ हुआ था उसमें कौन-कौन से ऐसे कॉलेजेज हैं जहां पर हंडिट परशेंट आपका फर्स्ट कॉट ओफ की जितने भी सीट से सारे रेकेंट जाने वाले हैं और कितना कौन-कौन से कॉलेजेजे में फिर आपका अपग्रेड होने का चांस है सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो क्योंकि यह हम लोग compare करें जेन्यों को लेकर जेन्यों के जो गया था वह 83 गया था जो आपका आयार था इस मिन्स अगर हम इसको मार्क्स में कनफर्ट करते हैं तो यह आपका 250 सुरी 249 निकल कर आता है यह आप 249 मान के चलिए 249 इसका मतलब यह हो जाता है कि 249 एन एवब जितने भी इसे इस्ट्वेंट थे जितने भी 249 एन एवब जिन्होंने स्कोर किया है उसको जेनु में एड्मिशन मिल गया तो ड्यू में बहुत सारे इस्ट्वेंट आएंगे जिनका स्कोर जे 249 से नीचे रहा है अब हिंदू कॉलेज का फर्स्ट कट ऑफ 256 गया यह देखिए हुआ इसलिए क्योंकि जब जेनु का कट ऑफ जब तक नहीं आया था ड्यू का रेश्ट्रेशन इस्टार्ट हो गया था तो बहुत सारे ऐसे कंडिडेट थे जो जेनु के साथ साथ इन्होंने एड्मिशन न आपको जेनु मिल गया है तो यहां पे भी आपको एड्मिशन यह सारे सीट से जनरल केटेग्री के वह वेकट जाएंगे अब केमसी की बात करते हैं तो केमसी में भी अगर मालेजी एक वी कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो फिमिल कैटेग्री के थे तो वह भी सीट वेकंड ज जानते हैं जिन्होंने अच्छा स्कूर किया डिपार्ट्रेंड ऑपॉलिटिकल साइंस से ऑफर भी आया था तो यहां पे आप मान के चलिए 241 की अगर हम बात करते हैं सो यहां पे आप कम से कम मान के चलिए कि 25 से 26 सीट जो है रेकेट चली जाएगी वही रामजास की बात क सेब्सक्राइब करें यहां पे ज्यादा सीट्स है नहीं दो से तिन सीट्स होते हैं लेकिन यह सारे सीट्स हैं से इसे फ fan culture अगिन यह भी आपका फिमेल कॉलेज के इसमें है इसमें गरंकर आप 15 कर देते हैं तो यह भी इसका जो जनेरल सारा सीट है वो सारा वेकेट जाता है 247 का मतलब हो जाता है कि एक दो भी candidate होंगी तो उनको जो है जैनु मिल गया है बाकि यह सारे college ऐसे हैं जिनका second cut-off list में जो है यह सारे अप्ग्रेड होंगे अप्ग्रेड निदर सिंस की कोई अगर ऐसा जिनको जानकी दे भी मिला है तो चांसे है कि अगर आपने च्वाइस को ऊपर रखा है तो आपको आपको गारगी college या फिर आपको जह दौलत राम मिल जाए बहुत बहुत समस्य यह हो जाते हैं कि हम लोग सही से प्रेफरेंश नहीं देते हैं तो कट आफ हिंदू college का LSR का KMC का यह department of political science से उपर चला गए जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए था पर्स्ट च्वाइस हमाई से प्रेफरेंट का साइंस जो होता है वैली उसी का है जो college है हिंदू college KMC यह सब तो आपके अंडर्ग्राड लेवल पर वैल्यू है पोस्ट ग्रेजवेट लेवल पर इनका कोई वैल्यू नहीं है यह सिप अद्मिस्टेटिव पर्पोस के लिए यहां college को through admission दिया जाता है तो इस हिसाब से यह जितने सारे colleges हैं यह सारे में आपका जो है यह सारा अपग्रेड होना है और अगर मैं बात कुरू माता सुंदर college for women पे तो यहां पे आपका 216 से 222 के बीच में जितना है उनका admission हो जाएगा अगर आपने यह college सारा नहीं बरहें यह female candidates की बात कर रहा हूं तो आप यह देखिए कर लास्ट में जितने अगर आपका 216 है तो आपका चांस है कि आपको जो है कोई कोई college मिलिंग जाएगा वहीं अगर मैं बात करूं क्यूंकि female colleges जादा के लिए limited colleges होते हैं for example अकम्ला नहरू college यह भी आपका female college है जानकी दे भी मिलिंग किलंदी यह सारा आप पर जो नीचे का आप देखिएगा यह सारे female colleges जाते है 1 2 3 4 5 6 प्लस यह थी 9 9 extra colleges हो रहे हैं जो इसी ही आप देखिएगा कि cutoff आपका नीचे जा रहा है अब इतना नीचे जाने का मतलब है कि यह सारे जहां पर जो गार्गी में हो गए या इनका चांस है कि आपको लेडी सिटाम college मिलने का पर चांस हो जाता है क्यों क्योंकि यह सारा है ना उनको तो आप यह बोलेगा कि दॉलात्राम college मिलेगा ने तो वह अपग्रेड होने का चांस हो जाता है लेकिन प्रोवाइडिट की आपने सही काटेगरी में सही तरीके से आपने preference list डाला होगा तभी मिलेगा अपने गलट धन से अगर LSR को नीचे डाल दिया है माकी अपने दॉलात्राम को उपर डाल दिया तो चांस है सोते हैं कि आपको नहीं मिलेगा तो प्रेफरेंस ऐसा होना चाहिए जिसका कटो पर जाएगा इरिस्पेक्टिव और हम लोग का कितना मार्स है वह हमेशा college उपर ही होना चाहिए क्योंकि बहुत सारे ऐसे candidate थे जिन्हों जैसे और अनलाइज करते चले जाएंगे आपको सारा information देते चले जाएंगे जो भी candidate है जो 2025 के लिए आपको प्रेपेशन कर रहे तो फटाफ़ट आप लोग 844-887-8849 पर कॉल या message कर सकते हैं क्योंकि 2025 के लिए online classes ही start हो गई है उसके बारे में आपको सारी information दी जाएगी Thank you and we wish you all the very best.